नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका फिर से एक नए वीडियो में दोस्तों आज आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा कि आरियन खान ऐसा क्या किया जेल में जिस वज़े से सारु खान को आधी रात को आना पड़ा घर से दोस्तों आप लोगों ने देखा कि कई बार मसक कर दिया गया लेकिन अब अगली सुनवाई जो है वो 20 अक्टूबर होने वाली है तो 20 को सुनवाइब में हो सकता है कि यमानत मिले या नाम ले यह तो आने वाला वक्ति बताएगा लेकिन एंसीबी जो है इसकेस में पूरी तरह से सिकंजा करते नजर आ भी है। बता दू आपको कि इसका जो लिंक बताया जा रहा है इस केस का वो एक मतलब विदेश से अर्फिशली परमिशन लेनी की कोसिस की जा रहे हैं सिभी कि तरफ से जिस वज़े से जो आडियन पुरी तरह से टूटता नजर आ रहा है पुरी तरह से आपको पता है कि आडियन का इज जादा नहीं है लेकिन वो जिस तरह से जिस माहौल में रहा है उसके बाद अचानक से जो जेल में रहना वो भी कितने दिनों तक रहना ये कोई ठीक नहीं है अभी फिलाल अभी 5-6 दिन और जेल में रहेगा उसके बाद पता चलेगा कि उसे बेल मिलेगा या नहीं मिलेगा लेकिन अभी काफी ज़्यादा परिसानियों से आडियन गुजर रहा है और देखा जाए कि जेल में जिस तरह के माहौल होते हैं वो बिल्कुल भी नहीं जानता कि इस तरह के माहौल में किस तरह से सर्वाइब किया जाता है इसी वज़े से कह सकते हैं कि बार-बार सारु खान को चिंता लगे रहती है कि क्या Aryan सही से खाना खाया या नहीं खाया क्या Aryan सही से रहता है या नहीं रहता है इसलिए कुछ-कुछ जो घंटे बाद वीडियो कॉल के जड़िए Aryan को देखा जाता है तो दोस्तों यही कारण था कि सारुक खान को बहुत ज़्यादा चिंता होने के बज़े से वो कई बार जेल भी गया आरियन से मिलने के लिए संतावना देने के लिए कि बहुत ही जल्द सब कुछ ठीक हो जाएगा लेकिन पता नहीं यह कब ठीक होगा क्या ठीक होगा कैसे अपडेट मिलता है लेकिन फिलाल 20 अक्टूबर तक तो आरियन जेल में ही रहाएगा और देखा जाए कि अब आने वाले वक्त में आने वाले सुनभाई में क्या होता है जोगी होगा पूरी जनकड़ी आपको हमारे वीडियो के माद्यम से सबसे पहले आप तक पहुंचेगा तो हमारी चैनल को जब्सक्राइब कर लें नोटिफिकेशन की घंटी बजाते लिए ताकि आने वाला वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके मिलता है एक नई वीडियो में एक नई अप्डेट के साथ तब त प्रशेत रहे जैं हिंदा